हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे मेथी और सोंठ से लड्डू। मेथी और सोंठ का लड्डू हम सर्दी में खा सकते हैं। यह है पचास ग्राम सोंठ का पाउडर, इसे हम घर में पीसे हैं। यह है पच्चीस ग्राम मेथी के दाने। मेथी के दाने को पहले पीस कर उसका पाउडर बन तैयार किए हैं। उसके बाद उसमें दो तीन चम्मच दूध डालकर आप थोड़ी देर छोड़ देंगे तो जिससे ये थोड़ा मुलायम हो जाएगा और इसका कड़वापन जो होता है वो थोड़ा कम हो जाता है। तो इसी तरह से हम इसे तैयार करेंगे। यह पचास ग्राम मूंगफली के दाने, इसे भून कर छिलका हटा लिए हैं। यह है पचास ग्राम अखरोट, यह है पचास ग्राम काजू, यह है पच्चीस ग्राम सौंफ और ये भी है पच्चीस ग्राम हल्दी पाउडर जो घर में आराम से मिल जाता है। यह है पच्चीस ग्राम खसखस, यह है सौ ग्राम गोंद और ये है ढाई सौ ग्राम बड़ा बादाम, जिसे रात भर पानी में भिगोकर इसका छिलका निकाल लेंगे और इसे थोड़ा हल्का एक दिन धूप दिखा देंगे तो ये कुछ इस तरह से सूखा हो जाएगा। इस तरह से तैयार मिलेगा हमें। और ये है दो गोला नारियल का जो हम घर में कद्दूकस किए हैं। घर में कद्दूकस किया हुआ नारियल ताज़ा अच्छा रहता है। ये है सात सौ पचास ग्राम चावल का आटा। तो चलिए पहले लड्डू बनाना तैयार शुरू करते हैं। ये है सोंठ पाउडर, इसे पहले भून लेंगे। इसे धीमा आग में भूनेंगे, पहले घी नहीं डालेंगे, पहले हम ऐसे ही कढ़ाई में इसे डालेंगे और ये देखिए हल्का हल्का इसे भूनेंगे। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। ये थोड़ा भून गया है। अब इसमें हम घी डालेंगे, एक से दो चम्मच घी डालेंगे इसमें हम और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। सोंठ का लड्डू सर्दी में ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही टेस्टी होता है। ये हमारा सोंठ का पाउडर भून चुका है। अब यह है मेथी पाउडर, इसे भी भून लेंगे। इसे जब तक भूनना है, जब तक इसका जो भी दूध इसमें डालने से ये थोड़ा गीला हो गया है, थोड़ा हल्का, ये पूरा सूखा जैसा हो जाएगा। देखिए बिल्कुल सूख चुका है। ये है खसखस, इसे भी हल्का भूनेंगे। खसखस तुरंत भून जाता है, इसे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। इसे तुरंत चलाकर हम निकाल लेंगे। ये है नारियल, इसे भी हल्का सा हम लोग भून लेते हैं।
ज़्यादा भूनने से नारियल का स्वाद थोड़ा अजीब हो जाता है, लेकिन ये कम भूनने से इसका स्वाद ठीक रहता है, इसलिए इसे ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। ये भी हो चुका है, इसे निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में फिर से हम घी डालेंगे। पाँच, दो से तीन चम्मच घी डालेंगे और इसे अच्छे से पिघलने देंगे और धीमा आग में ही ये गोंद है, गोंद डालकर इसे तल लेंगे। ये देखिए, ये धीमा आग में बहुत अच्छा से फूलता है, बिल्कुल पॉपकॉर्न के जैसा हो जाता है। आराम से धीरे धीरे चलाते हुए निकालेंगे। ये खाने वाला गोंद है, इसे, इसका वीडियो मेरा पहले चैनल पे है, गोंद का लड्डू भी है बना हुआ, आप ज़रूर देखिएगा। इसे निकाल लेंगे। ये हो गया है हमारा, तैयार हो गया है। अब इसी घी में हम ये बादाम जो है इसे भी भून लेंगे। इसमें जो भी पानी होगा, एक्स्ट्रा पानी जो होगा भूनने से निकल जाएगा, ये बिल्कुल सूखा हो जाएगा। तो धीमा आग में इसे भी हल्का भून लेते हैं। बादाम भूनने के बाद ये काजू है, काजू भी भून लेंगे घी में। इसी तरह से हमें जितने भी ड्राई फ्रूट्स इसमें हम डाले हैं सभी को घी में हल्का हल्का भून कर हमें निकाल लेना है। सिर्फ सौंफ जो है, सौंफ को हमें नहीं भूनना है, वो इसी तरह हम मिलाएंगे। ये अखरोट है, इसे भी हल्का भून लेते हैं। ये हो गया है, अब इसे निकाल लेते हैं। मूंगफली दाना हमारा भुना हुआ है, इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें हम चावल का आटा भून लेते हैं। ये सौंफ है, सौंफ भी हम नहीं भूनेंगे। अब चावल का आटा इसमें आधा पहले डालेंगे और इसे अच्छे से लगातार चलाते हुए भूनेंगे। जब ये थोड़ा आधा भून जाएगा तब हम इसमें घी डालेंगे, जिससे ये अच्छे से मिक्स होगा। आटा गर्म हो जाएगा तो घी अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें। ये हल्दी पाउडर है, इसे हम इसी आटे में डाल देंगे, जिससे ये साथ साथ भूंजेगा तो हल्दी का कच्चापन जो है वो दूर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। इसलिए हम चावल के साथ ही इसे भून ले रहे हैं। देखिए इसमें अब घी डालेंगे। इसी तरह से हमें सारा और जो बचा हुआ चावल का आटा है उसे भी भूनना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं घी को, बिल्कुल पीला। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब ये बादाम जो ठंडा हो गया है इसे हम मिक्सर में डालकर मोटा पाउडर तैयार करेंगे। जित सारे अखरोट, काजू जो भी है सभी को इसी तरह मिक्सर में डालकर हमें पाउडर, मोटा पाउडर तैयार करना है। तैयार करने के बाद इसे हम सब एक में मिक्स करेंगे। देखिए ये गोंद है, इसे हम हाथ से ही ऐसे मैश कर दिए हैं तो ये चूर हो गया है। सभी सामग्री हम मिला चुके हैं, इसमें गोंद भी डालेंगे।
भून भून कर हम एक ही बर्तन में रख डालते गए हैं सब। तो देखिए ये इस तरह से सारा हो जाएगा। अब इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। ये मिक्स हो गया है। अब गुड़ की चाशनी तैयार कर लेते हैं। हमें इतने सोंठ के लड्डू में कम से कम एक केजी गुड़ लगेगा ही। एक केजी गुड़ का चाशनी हमें तैयार करना होगा। थोड़ा थोड़ा करके हम चाशनी दो बार करके भी तैयार कर सकते हैं, एक साथ नहीं हो सकता है तो। तो देखिए हम आधा गुड़ का पहले चाशनी तैयार किए हैं और आधा मिक्स तैयार मिक्स जो पाउडर तैयार किए हैं उसमें मिक्स करेंगे। ये चाशनी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। ये गर्म है इसलिए इसे हमें चम्मच से ही मिक्स करना होगा, हाथ से ना करें, हाथ ऐसे जलने का डर होता है। ऐसे जल्दी जल्दी हमें मिक्स करना होगा, नहीं तो ये गुड़ का चाशनी जो है तुरंत तुरंत जम जाता है। ये देखिए हमारा मिक्स हो चुका है ये। अब इसे हम थोड़ा ठंडा हो गया है ये, तो इसे हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं, नहीं तो चम्मच से ही, अगर ठंडा नहीं हुआ है तो चम्मच से ही मिक्स करेंगे। गुड़ थोड़ा ज़्यादा हम डालेंगे जिससे ये सोंठ मेथी का जो कड़वापन है वो थोड़ा कम हमें खाने में लगेगा। सौंफ सौंफ तो हम ये खड़ा ही डालेंगे इसमें। सौंफ डालना ज़रूरी नहीं है, अगर आपको पसंद इस सौंफ का स्वाद पसंद नहीं है तो आप नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन सौंफ का फ्लेवर अच्छा होता है, पेट के लिए भी अच्छा है, इसलिए हम इसमें डाले हैं सौंफ। ये मिक्सर हमारा तैयार हो गया है। देखिए लड्डू बना रहे हैं। इस तरह से हमें लड्डू तैयार करना है। ये ज़्यादा बड़ा साइज़ में हम नहीं तैयार कर रहे हैं, मीडियम साइज़ में तैयार कर रहे हैं। बस एक लड्डू रोज़ खाएं और बदन दर्द और कमर दर्द, पैर दर्द से छुटकारा पाएं। लेडीज़ लोग को ये लड्डू ठंडे में ज़रूर खाना चाहिए और साथ में खाने के बाद गर्म दूध एक गिलास पीजिए। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए इसे तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। Thank you.